Hello guys and welcome you all to CA Foundation Pro YouTube channel. तो यार आ, कल रात को मेरा एक सेशन था यहाँ पे जहाँ पे मैं आप लोगों के साथ एग्जामिनेशन स्टेटस अपडेट डिस्कस करने जा रहा था, बट वो सेशन को मैंने विदहोल्ड कर लिया और विदहोल्ड करने का एक सिंपल रीजन था, मैं आपको किसी भी तरीके की एंजाइटी, पैनिक और फॉल्स कमिटमेंट्स नहीं देना चाहता था। बट मुझे नहीं पता था कि मेरे आ, ऐसा ना करने के बाद इंस्टीट्यूट ये सर्कुलर आप लोगों के लिए लेके आएगा। ऑनेस्टली स्पीकिंग मैंने या मेरी पूरी टीम ने या Unacademy ने इस पे वीडियो नहीं बनाया क्योंकि ये सर्कुलर का कोई रेलेवेंस, कोई मायना, कोई तुक नहीं हमें दिखा। लेकिन भाई साहब रात भर में इतना फ्लड आ गया, इतने वीडियोस बन गए अलग-अलग चैनल्स पे कि बच्चे मिसगाइड होने लगे और फिर बच्चों ने कहा कि सर जब सब लोग कह रहे तो आप लोग कुछ क्यों नहीं कह रहे। तो मैं कंपेल हो गया कि मैं सुबह सुबह आप लोगों के लिए ये एक छोटा सा वीडियो बनाऊं और आप लोगों को इस, इस सर्कुलर पे क्लैरिटी दूं। सबसे पहली बात, with due respect to ICAI, I really don't understand what is the intent of this circular and what was the necessity of this circular. मैं कल सुबह 27th मई 2021 को सुबह ICAI के खुद के YouTube channel पे एक वीडियो देख रहा था। बहुत अच्छा वीडियो था और बहुत ही रिस्पॉन्सिबली वो वीडियो में ये क्लैरिफाई किया गया कि CA-Foundation की जो एग्जाम होती है वो बेस्ड होती है, उसके अनाउंसमेंट्स बेस्ड होते हैं ट्वेल्थ की एग्जाम्स पे और मोर ओवर सीपी, सी, सीबीएसई की एग्जामिनेशंस पे। तो अब जब ये चीज क्लैरिफाई कर दी गई थी तो क्या जरूरत थी उसी दिन रात को ये सर्कुलर इशू करने की? और ये सर्कुलर क्या है मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं। सिर्फ और सिर्फ ये चीज कहिए कि दो सेंटर्स पटन और मालेगांव एग्जामिनेशन सेंटर्स में ऐड किए गए हैं और बाकी सर्कुलर को रेफर कर दिया गया है पुराने सर्कुलर से जहां पे एग्जामिनेशन डेट्स अनाउंस हुई थी। और फिफ्थ मार्च का जो सर्कुलर है जो CA-Foundation की एग्जामिनेशन की डेट्स अनाउंस करने के लिए इशू किया गया था, अदर पर्टिकुलर्स रिमेन अनचेंज्ड। मतलब जो एग्जामिनेशन की डेट्स थी 24, 26, 28, 30 जून वो एज इट इज है, जो टाइमिंग्स थे वो एज इट इज है, उसमें जो सेंटर्स दिए थे वो एज इट इज है। उसके अलावा बस हमने बेटा जी ये दो सेंटर्स नए ऐड कर दिए, बहुत महान काम कर दिया आपने। Honestly ICAI, this wasn't expected from you. मैं अभी भी कह रहा हूं मैं फेवर में हूं कि एग्जाम्स होनी चाहिए, बट मुझे लगता है कि आपको इस तरीके के सर्कुलर नहीं इशू करने चाहिए। टाइमिंग्स गलत है इसकी, ये बहुत एंजाइटी और एक क्वेश्चन मार्क क्रिएट करता है ICAI बच्चों के मन में। आपको ये समझना पड़ेगा, आपको ये समझना पड़ेगा कि जब तक सीबीएसई की अनाउंसमेंट्स नहीं आ जाती है तब तक आप अनाउंसमेंट्स नहीं कर सकते हैं। तो ये अनाउंसमेंट गेम या सर्कुलर गेम प्लीज मत खेलिए, इससे बच्चा डिस्टर्ब होता है।
मैंने रात भर में देखा है तकरीबन 800 से 1000 मैसेजेस आए मेरे पास बच्चों के अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे। आप लोग नहीं समझ रहे हैं कि ये 800 से 1000 मैसेजेस जिन बच्चों के आए हैं वो शायद पूरी रात सोए नहीं है। बच्चों, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, आप ये मान के चलो आपकी exam 24 जून को हो रही है। No anxiety, no predictions, no excuses. Even institute can not do anything if CBSE comes with some different information on 1st of June. मैं एक ही चीज कहना चाहूंगा, एग्जाम्स तो होगी, अब वो जून में होगी, जुलाई में होगी, अगस्त में होगी, नवंबर में होगी, अभी हमें कुछ नहीं पता और अभी हमें कोई प्रेडिक्शंस नहीं करना चाहिए। हम लोग एस्ट्रोलॉजर्स नहीं हैं, हम लोग प्रोफेशनल्स हैं। 1 जून को सीबीएसई ने कहा है कि वो अपनी अनाउंसमेंट करेगा। इंस्टीट्यूट से बस इतनी दरख्वास्त है कि प्लीज़ ये अनाउंसमेंट और ये सर्कुलर गेम बच्चों के साथ ना खेले। बच्चे इससे बहुत ज़्यादा पैनिक हो रहे हैं और आप लोगों से ये मेरी दरख्वास्त है कि ये सर्कुलर को और किसी तरीके से इंटरप्रेट ना करें। It has no, no very important और material information as such, correct? So thank you so much guys, and, uh, I hope I have made clarification on this circular that that really gives you a sigh of relief. Thank you so much.